Hello everyone, welcome back to our channel Gyanlab once again. तो बहुत बच्चों की डिमांड थी, ठीक है, बहुत मेरे ऑफलाइन वाले बच्चों ने भी बोला, ऑनलाइन वाले बच्चों ने भी बोला कि सर लॉग एंटीलॉग तो आ गया, सर अभी एंगल वाला वो साइन Cos टेन इनकी वैल्यू कैसे निकालते हैं, इनवर्स की वैल्यू कैसे निकालते हैं, वो भी सर थोड़ा सा कवर कर दीजिए। तो आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं बाकी का चीज़ कि आप लोग कैसे, मान लो अगर आपको पूछा गया है कि what is the value of sine 39.2 degree, तब इसकी वैल्यू कैसे बता सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपके पास इसके लिए ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल तो है नहीं, ठीक है। अगर आपको मैंने पूछा कि फाइंड आउट द एंगल, ठीक है, एंगल अगर आपको आपको अगर कोई वैल्यू दी है कि 0.5923, ठीक है, ये आपको दिया है साइन इनवर्स, इसके आपको एंगल बताना है, क्या बताना है, एंगल बताना है, तो आप ये वैल्यू कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, ये वैल्यू कैसे फाइंड आउट कर सकते हो। सेम Cos के लिए भी कि Cos के लिए अगर Cos 45 की वैल्यू चाहिए या फिर अगर Cos 45.9 की वैल्यू चाहिए तो आप लोग कैसे इसको निकाल सकते हो, या फिर theta is equals to cos inverse 0.5123, इसकी वैल्यू अगर किसी को चाहिए होगी तो कैसे निकाल सकता है। सेम हम लोग टेन की बात करेंगे कि टेन अगर मुझे टेन थर्टी सिक्स की वैल्यू चाहिए तो कितना आएगा सर, कैसे हम लोग लॉग बुक यूज़ कर सकते हैं थीटा में कि टेन इनवर्स मेरे को कुछ वैल्यू मिल गई, कि मुझे मिल गई है कि मान लो कि zero point seven two one three ऐसे कुछ वैल्यू मिल गई है, तो इसका एंगल कितना आएगा सर, ये वैल्यूज कैसे फाइंड आउट करते हैं आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहली बात, hello everyone, welcome back to our channel Gyanlab. तो आज हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं कि साइन Cos टेन कैसे आप लोग by using log book solve कर सकते हो। तो अगर इस वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना, सारे आपके व्हाट्सएप ग्रुप पे जितने भी आपके नॉन ऑफिशियल ग्रुप्स है, ऑफिशियल ग्रुप है, सब पे शेयर कर दो, ताकि कोई भी बच्चा ऐसा ना रहे जिसको लॉग बुक यूज़ करना ना आए। I hope so आप लोगों ने पार्ट वन वाली वीडियो देख ली होगी जिसमें मैंने लॉग एंटी लॉग बहुत ही आसानी से सिखाया था कि कैसे आप उसको देख सकते हो। ये आगे आपके पार्ट टू की वीडियो जिसमें हम लोग देखने वाले कि एंगल्स आप लोग कैसे फाइंड आउट कर सकते हो। तो चलो शुरू करते हैं। देखो, तो ये सबसे पहले आप लोग को टेबल कौन सा देखना है, तो आप लोग जब लॉग बुक लोगे ना तो उसमें आपको दो टाइप के टेबल मिलेंगे, एक natural sine, natural cos, natural tan, logarithmic sine, logarithmic cos, logarithmic tan. तो हमें कौन सा देखना है सर? हमेशा आपको हमेशा साइन वाला देखना है, नेचुरल वाला देखना है टेबल। कौन सा वाला देखना है? नेचुरल वाला, natural sine, natural cosine, natural tangent, यही आपको टेबल देखना है। लॉगरिथमिक वाले में देखने जाओगे आंसर गलत आएगा। पहली बात क्लियर हो गई। अब सेकंड बात, मान लो आपको मैं एक दो क्वेश्चन का ले लेता हूँ कि मान लो आपको साइन साइन आपको फाइंड आउट करना है थर्टी वन पॉइंट मान लेते हैं कि एट डिग्री, इसका आपको आंसर चाहिए, ठीक है, इसका आपको आंसर चाहिए कि sine thirty one point eight degree का आंसर कितना आएगा। कुछ दिमाग नहीं लगाना है, कुछ नहीं। आ जाओ टेबल पे देखते हैं क्या क्या दिया गया है। तो यहाँ पर सब आपको डिग्रीज दे दी है, जीरो से लेके आपको आगे तक का डिग्री दे दिया है।
यहाँ पर आपको कुछ वैल्यूज दे दी है, यहाँ पर मिनट्स में भी दिया है, डिग्रीज में भी दिया है आपको, ठीक है, point one two three four zero nine तक। फिर यहाँ पर मीन डिफरेंस दे दिया है मिनट्स के लिए, क्या दे दिया है, मीन डिफरेंस दे दिया है मिनट्स के लिए। अब करना क्या है, थर्टी वन पॉइंट एट डिग्री चाहिए, तो इसमें दो चीज़ आ गई, पहले थर्टी वन ढूंढना है, फिर एट ढूंढना है। थर्टी वन का एट में ढूंढना है, क्या ढूंढना है, थर्टी वन का एट में। तो चलो ढूंढते हैं। थर्टी वन आपको कहाँ दिख रहा है, थर्टी वन, हाँ सर दिख गया थर्टी वन, थर्टी वन ना, सॉरी यहाँ पर आ गया थर्टी वन आपका, थर्टी वन यहाँ पर आ गया। और अभी आपको एट देखना है, एट डिग्री, थर्टी वन डिग्री हो गया, अब एट डिग्री देखना है, तो यहाँ पर आ गया एट डिग्री, दिख रहा है सबको। तो यहाँ पर नीचे आ जाओ, यहाँ पर नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, यहाँ से आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, यहाँ पर आपको ये नंबर मिल गया। क्या नंबर मिला आपको, फाइव टू सेवन जीरो, आगे लगा दोगे जीरो पॉइंट, ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पर आप लोग अगर ध्यान से देखोगे तो आपके सारे नंबर्स पॉइंट जीरो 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 से चालू होते हैं। किससे चालू होते हैं, पॉइंट जीरो जीरो से, point zero zero, point zero one seven, point zero three four. अब इसके आगे जो भी नंबर दिया ना, ये सारे नंबर्स यहाँ पर इन्होंने बाय अज्यूम किया है कि आप लोग को पता चलना चाहिए कि सारे नंबर हमारे जीरो पॉइंट समथिंग से चालू हो रहे हैं, zero point something, zero point something, ठीक है। तो हर नंबर, ये जो आपको नंबर दिया है इसके आगे पॉइंट जीरो है, तो बेसिक हो गया, मिल गया। अरे क्या बात है सर, क्या बात है, आप लोग कंफर्म कर सकते हो, ठीक है। कैलकुलेटर होगा, उस कैलकुलेटर में आप लोग देख लो तो आपको आंसर मिल जाएगा। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं, आप लोग बता दो क्या चाहिए आपको। तो साइन, ठीक है, sine seventy two point seventy two point five degree बता दो सर, ठीक है। तो अब इसका लिए क्या करेंगे, यहाँ पर है क्या, नहीं है, यहाँ पर फोर्टी थ्री नंबर है, फोर्टी फोर नंबर तक है। अब नेक्स्ट टेबल पे जाते हैं, सेवेंटी टू का फाइव में चाहिए, क्या चाहिए, सेवेंटी टू का फाइव में, सेवेंटी टू का फाइव में। तो यहाँ पर देखो सेवेंटी टू मिल गया। अब फाइव का, फाइव का, फाइव का, नीचे आ जाओ, फाइव का, फाइव का, फाइव का, फाइव का, तो सेवेंटी टू का फाइव का यहाँ पर मुझे मिल गया ये नंबर नाइन फाइव थ्री सेवन। क्या मिला, नाइन फाइव थ्री सेवन, इधर पे डाल दो पॉइंट, ये आपको मिल गया आंसर, ये आपको मिल गया आंसर। इतना इजी है, इतना इजी है भाई साहब, इतना इजी है। बोलो समझ में आ गया? तो चलो मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, आप मुझे बताओ इसका आंसर फटाफट। साइन, ठीक है, साइन थर्टी थ्री पॉइंट टू डिग्री, इसका आंसर मुझे आप लोग कमेंट करके बताना, ठीक है। हो गया ये, तो ये बेसिक हो गया अपना। अब अगर आपको साइन इनवर्स फाइंड आउट करने बोले, अगर आपको साइन इनवर्स फाइंड आउट करने बोले तो आप क्या करोगे, ध्यान से सुनना। साइन इनवर्स मतलब क्या, कि अगर आपको कभी ऐसे वैल्यू मिल गई साइन इनवर्स zero point three two five nine, ठीक है, अगर आपको ये आंसर ढूंढना पड़े तो आपको अभी जो अपन ने प्रोसेस किया ना, इस प्रोसेस का उल्टा करना है। क्या करना है आपको, इस प्रोसेस का उल्टा करना है। मतलब सर, मतलब सर अब आपको ये जो नंबर है ना, ये नंबर, ये नंबर को आपको यहाँ पर लॉग बुक के बीच में ढूंढना है, ठीक है, लॉग बुक के बीच में ढूंढना है। कैसे ढूंढेंगे, ध्यान से देखो। जीरो पॉइंट थ्री है ना, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर सबसे पहले आपको देखना है जीरो पॉइंट थ्री है क्या, नहीं, सेवन है, एट है, नाइन है, ठीक है।
तो यहाँ पर आपको आंसर इसका नहीं मिलेगा। तो आप लोग अपन पीछे वाले टेबल में चलते हैं। तो यहाँ पर देखो zero point one, zero point zero है, जीरो पॉइंट जीरो है, हमको क्या चाहिए, जीरो पॉइंट थ्री चाहिए। क्या चाहिए, जीरो पॉइंट थ्री। तो जीरो पॉइंट वन आ गया, जीरो पॉइंट टू आ गया, जीरो पॉइंट थ्री। चलो यहाँ पर अपना आंसर होगा कहीं पे, ठीक है, यहाँ पर अपना आंसर होगा। तो क्या चाहिए, zero point three two five, three two five, three two ढूंढो यहाँ पर। अभी यहाँ से लेके यहाँ इसके बीच में आपका आंसर रहेगा, ठीक है, इतने टेबल में आपका आंसर रहने वाला है। आपको अभी यहाँ पर ढूंढना है, ठीक है। चलते हैं ढूंढे अभी फटाफट। क्या ढूंढना था अपने को, three three two five nine, three two five nine, three two five nine, three two five nine, three two five nine. हाँ देखो मुझे एक नंबर मिल गया, थ्री टू फाइव सिक्स मिल गया मुझे। तो देखो हमेशा देखो आपको क्या करना है, इसका क्लोजेस्ट नंबर आपको ढूंढना है। क्या करना है, इसका क्लोजेस्ट नंबर थ्री टू फाइव नाइन है ना, देखो, और हमें क्या मिला, थ्री टू फाइव सिक्स मिला। क्या मिला, थ्री टू फाइव सिक्स। हमें यही चाहिए था ना, थ्री टू फाइव नाइन चाहिए था हमें, हमें मिल गया थ्री टू फाइव सिक्स मिल गया। अब इसके बगल में देखो कितना डिग्री दिया गया है, उन्नीस, और उसके ऊपर देखो जीरो डिग्री, तो कितना आंसर आ गया आपका, उन्नीस डिग्री आ गया। कितना आ गया आपका आंसर, उन्नीस डिग्री। सर लेकिन वो आंसर तो थ्री टू फाइव टू का था ना, टू का था ना, सॉरी फाइव सिक्स का था ना, हमें नाइन का चाहिए ना सर, नाइन का तो तीन अभी भी बचा है। तो आप लोग क्या कर सकते हो, अगर आपको एग्जैक्ट एकदम एग्जैक्ट आंसर चाहिए तो आप लोग ये तीन है ना, तो ये आप लोग मीन डिफरेंस में आपको ढूंढना पड़ेगा। ये क्या करना पड़ेगा, मीन डिफरेंस में आपको ढूंढना पड़ेगा तीन। तो यहाँ पर देखो तीन कहाँ पर आ रहा है, ये हो गया आपका तीन, ठीक है। रुक जाओ हाँ, इधर से अपन थोड़ा सा चलते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, ये तीन कितना आ गया, वन मिनट आ गया। तो आपका आंसर क्या आएगा, नाइनटीन डिग्री वन मिनट्स आपका एग्जैक्ट आंसर आ गया। क्या आ गया आपका, एग्जैक्ट आंसर आ गया। I hope so आपको समझ में आ गया। कुछ नहीं करना है यार, कुछ नहीं करना है। आपको जो भी वैल्यूज दी गई है, फॉर एग्जांपल आपको दिया गया है zero point seven nine one two, ये आपको दिया गया है, find out its angle, angle find out करने बोला गया है। कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, कुछ नहीं, जीरो पॉइंट सेवन ढूंढो कहाँ पर है, कहाँ पर है जीरो पॉइंट सेवन, अरे यहीं पे है। चलो यहाँ पर देखो जीरो पॉइंट सेवन से अपना आंसर चालू हो गया, तो यहीं पे अपने को आंसर मिलेगा। ध्यान से देखो क्या चाहिए, seven point nine, seven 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 nine, यहाँ पे seven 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 eight seven seven eight seven eight seven nine, देखो सेवन नाइन आ गया, यहाँ पर चालू हो गया। सेवन नाइन का वन टू चाहिए, सेवन नाइन का वन टू चाहिए, देखो एग्जैक्ट नंबर मिल गया। क्या मिल गया अपने को, एग्जैक्ट नंबर मिल गया। एग्जैक्ट नंबर मिल गया तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इसके बगल में देखो क्या है, फिफ्टी टू, यहाँ पर लिख दो फिफ्टी टू डिग्री, ठीक है। फिफ्टी टू ऊपर क्या है, ऊपर आ गया अपना पॉइंट थ्री, तो फिफ्टी टू पॉइंट थ्री डिग्री आपका आ गया आंसर, fifty two point three degree आ गया आपका आंसर। या फिर आप लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हो फिफ्टी टू डिग्री।
एटीन मिनट्स, ये आपका आ गया ये आंसर, ठीक है। अरे यार इतना ही ईजी है, यस इतना ही ईजी है, ठीक है। इतना आप लोग कॉम्प्लिकेशंस करके रखते हो, बहुत ईजी है, समझ में आ गया। चलो एक आपको मैं होमवर्क देता हूँ, find out the value of sine inverse, sine inverse zero point nine six five four, इसका आंसर मुझे बताना आप लोग, ठीक है, इसका आंसर आप लोग बताना, ठीक है। जो भी कमेंट करके बताएगा उसका, उसके मैसेज को लाइक किया जाएगा, ठीक है। तो फटाफट इसका आंसर बताओ क्या आएगा। चलो ये हो गया साइन का, सेम स्टेप को साइन के लिए करना है आपको, सेम सेम। मान लो आपको मिलना है Cos की वैल्यू आपको ढूंढनी है थर्टी फाइव पॉइंट फोर डिग्री का आंसर आपको ढूंढना है। क्या करोगे, क्या करोगे भाई बोलो क्या करोगे? सर आ जाओ थर्टी फाइव ढूंढो सर, thirty five thirty five thirty five मिल गया सर, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का फोर में देखना है, फोर में देखना है, फोर में देखना है, मिल गया सर। थर्टी फाइव का फोर में देखना है, फोर में देखना है सर, यहाँ पर आ गया, ये यहाँ पर आ गया सर, आ गया ना सर आंसर एट वन फाइव वन, ये आ गया आपका आंसर, ये आ गया आपका आंसर, बात खत्म। बोलो आ गया आंसर? यस सर आ गया आंसर। नहीं समझा? देखो जो देखो यहाँ पर मैं तो अभी मेरे पास डिजिटल कॉपी है तो मैं यहाँ पर यहाँ पर बहुत गंदा कर सकता हूँ क्योंकि मैं इसको बाद में रब कर सकता हूँ, लेकिन अगर आपके पास हार्ड कॉपी है, ठीक है, लॉग बुक की, तो उसमें अगर आप लोग ज़्यादा मार्किंग करोगे तो बाद में बहुत कन्फ्यूजन होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको यूज़ करना है पेंसिल का। किसका यूज़ करना है आपको? पेंसिल का यूज़ करना है। और आपको एक स्केल लेनी है, क्या करनी है, एक पंद्रह सेंटीमीटर की स्केल लेनी है, ठीक है, वो आती है ना अपनी पंद्रह सेंटीमीटर की स्केल, उसके मदद से यहाँ पर आप लोग जब भी आते हो तो यहाँ पर आपको वैल्यू मिल गया, तो स्केल को आप लोग यहाँ पर ऐसे रख दो, ठीक है। अभी देखो मैं यहाँ पर बहुत गंदा बना रहा हूँ, ठीक है। मान लो आप लोग ने स्केल ऐसे रख दिया तो आपको अभी ऊपर नीचे का वैल्यू दिखेगा नहीं, क्योंकि बहुत बच्चे गलती कर देते हैं, हाथ से ऐसे ऐसे करते हैं, ऐसे ऐसे हाथ से ऐसे ऐसे करेंगे। तो आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं, बेसिकली स्केल रख के यहाँ पर आपको ऊपर से नीचे से आपको जो करना आप कर सकते हो, जिससे आप लोग का एक्यूरेसी बढ़ सकता है, नहीं तो आपके आंसर भी रॉन्ग हो जाएंगे। तो ऐसे हम लोग क्या करेंगे, अब ऐसे हम लोग यहाँ पर अभी एक और आंसर ले लेते हैं, Cos 79.4 डिग्री चाहिए, कितना चाहिए, 79.4। तो 79 के लिए दूसरा टेबल देखना पड़ेगा अपने को, 79 का 4 का, 79 का 4 का, 79 का 4 का, ठीक है, यही है आपका आंसर। हाँ 79 का 4 का आ गया अपना आंसर अठारह चालीस, अठारह चालीस, अठारह चालीस, आगे लगा दो पॉइंट, ये आ गया आपका वैल्यू। अब इनवर्स फाइंड आउट करना है सर, अब इनवर्स फाइंड आउट करना है। इनवर्स में मान लो आपको यही इनवर्स फाइंड आउट करना है, zero point one eight four zero, इसकी इनवर्स की एंगल बताओ कितने एंगल पे ये वैल्यू है। कुछ नहीं करना है, सेम फिर से क्या करना है आपको, ये वैल्यू बीच में ढूंढना है, ये वैल्यू बीच में ढूंढो, कहाँ पर है सर, zero point one eight, zero point one eight ढूंढो, यहाँ पर वन पॉइंट से आंसर चालू हो रहा है, point nine, point nine, point eight, ठीक है, सिक्स सेवन, ठीक है, यहाँ पर ये वैल्यू चालू हो गई। नेक्स्ट में चलना है, क्या ढूंढना है अपने को, point seven, point one eight, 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 ठीक है, पॉइंट वन एट, क्या ढूंढना है आपको, पॉइंट वन एट मिल गया देखो, ठीक है, यहाँ पे तो अपने ऑलरेडी टिक किया था पॉइंट वन, ठीक है, पॉइंट वन से कहानी चालू हो गई, point one eight four zero exact answer मिल गया। उसके अगल बगल में देख लो आंसर क्या है, आंसर क्या है उसके अगल बगल में, ठीक है, तो यहाँ पर मिल गया अपने को seventy nine point four degree, seventy nine point four degree, समझ में आ गया? यस। एक और अभी कोई भी अननोन वैल्यू ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल ले लेते हैं zero point eight three eight three four five, ठीक है, ये ले लेते हैं। अब इसको ढूंढो, ठीक है, इसको ढूंढते रहो। अभी बताओ कहाँ पर है आंसर। <clears throat> तो सबसे पहले एट ढूंढना है, एट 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 यहाँ पर, तभी अपने को आंसर यहीं पे मिलेगा कहीं पे। एट थ्री एट थ्री, ये एट थ्री मिल गया, क्या चाहिए? Eight three four five, eight three four five, eight three four five, eight three four five, four five, ये दोनों मुझे मिल गया। एट थ्री फोर एट मिल रहा है और एट थ्री थ्री नाइन मिल रहा है, तो कौन सा लेंगे हम लोग? नियरेस्ट नंबर ये है तो मैं यही नंबर लूँगा, एट थ्री फोर एट, ठीक है। इसके अगल बगल में देखेंगे हम लोग थर्टी थ्री और ऊपर देखेंगे हम लोग फोर डिग्री, तो thirty three point four, thirty three point four, thirty three point four degree आपको मिल गया आंसर। यस बोलो, हाँ बोलो। चलो मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ, तो मान लो Cos इनवर्स इसकी वैल्यू फाइंड आउट करके दिखाओ आप लोग, सेवन एट टू सिक्स, इसकी वैल्यू आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताना कितना आ रहा है आपको आंसर, ठीक है। होमवर्क है आपको, ठीक है। सेम आप लोग टेंजेंट के लिए भी कर सकते हो, टेंजेंट के लिए भी कर सकते हो। टेन थीटा आपको एंगल दिया है, मान लो आपको ढूंढना है टेन, आपको ढूंढना है टेन ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री का आंसर। कैसे ढूंढेंगे? ट्वेंटी सिक्स का फाइव में देखना है, ट्वेंटी सिक्स का फाइव में, ट्वेंटी सिक्स का फाइव में, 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 four nine eight six, four nine eight six, four nine eight six मिल गया आंसर, मिल गया आंसर, ठीक है। इनवर्स कैसे ढूंढेंगे सर हम लोग? इनवर्स कैसे ढूंढेंगे? मान लो कोई भी आपको नंबर दे दिया है zero point four one four two, ऐसे कुछ भी आपको आंसर दे दिया होगा। अब इसका एंगल ढूंढो, फिर क्या करना है, ये वैल्यू आपको बीच में ढूंढनी है, ये वैल्यू आपको क्या करनी है, बीच में ढूंढनी है। तो जीरो पॉइंट फोर ढूंढते हैं पहले, zero point four, zero point four, zero point four, यहाँ पर है zero point four one four two, zero point one one ढूंढना, जीरो पॉइंट वन फोर टू, अरे एक नंबर मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया, मिल गया। Four one four two, four one four two exact value मिल गई आपको। बगल में देखो बाईस है तो बाईस लिख दो, ऊपर देखो कितना है पॉइंट फाइव है तो twelve, twenty two point five degree मिल गया। बोलो आप लोग इसका आंसर दो फटाफट, tan इनवर्स फाइव सेवन फाइव जीरो, जल्दी से इसका आंसर कमेंट करके बताओ। आई होप सो आपको ये वीडियो भी समझ में आ गई होगी। Natural sine, natural cos, natural tan, कैसे आप लोग साइन Cos टेन की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो within seconds, within seconds, within five seconds आप लोग इसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हो। फाइव सेकेंड से ज़्यादा नहीं लगेगा, सिर्फ देखना है यार, सिर्फ देखना है, ठीक है। तो आई होप सो आप इसको थोड़ा सा वीडियो को शेयर करोगे अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, प्यारे से कमेंट कर दो, सर समझ में आ गया, yes sir, very good sir, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम। अगर आपको और कोई वीडियो चाहिए होगी तो वीडियो कमेंट कर देना, ठीक है। बाकी मिलते हैं next time, bye everyone, take care, पढ़ाई करते रहो, बहुत सारी वीडियोस आपके लिए आने वाली है। Bye bye.